एक बहुत पुराना और फेमस गाना है ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए गाना आए या ना आए गाना चाहिए अक्सर कई लोग नहाने में आना कानी करते हैं और खास कर ठंड के मौसम में नहाना किसी को पसंद नहीं होता लेकिन जब मम्मी की डाट पड़ती है तो सभी को मजबूरन नहाना ही पड़ता है कुछ लोग ठंड में एक या दो दिन के बाद नहाते हैं कुछ लोग एक दिन भी बिना नहाय नहीं रहते हैं लेकिन अभी जिस सक्स की बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ उस शक्स ने 50 साल तक नहीं नहाया और जब नहाया तो उसका निधन हो गया एक या दो दिन नहीं नहाने पर हमें बेचैनी होने लगती है लेकिन सोचिए 50 साल तक ना नहाने पर किसी को कैसा लगता होगा दुनिया का सबसे गंदा आदमी शायद ऐसा नहीं सोचता था दरसल हाली में इरान के निवासी अमो हाजी का 94 साल के उमर में निधन हो गया हाजी इरान के दक्षिन प्रांथ के फारस में रहते थे माना जाता है कि उन्होंने 50 साल तक बिना नहाय गुजार दिये इस लंबे अर्से के दोरान कई लोगों ने उन्हें नहलाने की बहुत कोशिश की लेकिन उन्होंने साफ इंकार कर दिया एकांत में रहने वाला हाजी पांच दशकों में पहली बार नहाया तो कुछी महिने बाद उसने दम तोड़ दिया अमो हाजी ने करीब 50 साल से पानी और साबुन का अस्तमाल नहीं किया था उसे डर था कि या उसे बीमार बना सकता है इस्थानिय ग्रामिनों ने कई बार उसे साफ करने का प्रयास किया लेकिन उसने साफ इंकार कर दिया लेकिन एक दिन आखिरकार हाजी दवाव में आ गया और उसने कुछ महिने पहले स्थनान कर लिया नहाने के कुछ दिन बाद ही वह बिमार हो गया और बीते रविवार को उसकी मौत हो गई 2014 में एक इंटर्वियो में हाजी ने बताया था कि उसका पसंदीदा खाना पार्क्यू पाइन है और वह एक गड़े में जोपड़ी बना कर रहता था इतने सालों से ना नहाने की वज़ा से हाजी की तुचा काली पड़ गई थी वह गंदा खाना और गंदा पानी ही पीता था उसकी कई पुराने तस्वीरों में वह सिगरेट पीते भी नजर आता था नहाने के प्रयासों या पीने के लिए साफ पानी देने पर वह उदास हो जाता था तब से लंबे समय तक ना नहाने का रिकॉर्ड हाजी के नाम था बताया जाता है कि अपनी युवा वस्था में कई आसफलताओं के बाद हाजी ने इस तरह का जीवन जीने का फैसला किया था वह एक वार हेलमेट पहन कर रखते थे ताकि वह खुद को सर्दी से बचा सके उन्हें धूमरपान की लगत थी वह कहते थे कि नहाने से वह बीमार पड़ सकते हैं अमो के बच्पन में कुछ ऐसा हाथसा हुआ था जिसकी वज़ा से उनका विश्वास नहानी पर से उड़ गया था उन्हें लगता था कि अगर वे नहाएंगे तो उनकी मौत हो जाएगी इसी कारण से अमो का मन कभी भी नहाने का नहीं किया पचास सालों से नहाने के कारण उनके शरीर पर धूल मिंटी की मोटी परत जब गई थी उनके शरीर से बदबू भी आती थी नहाने के कुछ दिन बाद ही वह बीमार हो गया और उसकी मौत हो गई ऐसे बाना जा सकता है कि अचानक बॉडी टेंप्रेचर बदलने से उनकी तब्यद बिगड़ गई हो हारा कि इस पष्ट तौर पर कुछ कहा नहीं जा सकता है दुनिया से कटकर आमो हाजी अकेले रहना पसंद करते थे कई सालों से ना नहाने की वज़ज से हाजी के शरीज में कई बैक्टिरिया ने घर बना लिया था विवेकानन्द विद्यमंदर स्कूल एक CVSC affiliated English Medium Code स्कूल है हम सिक्षा के साथ संसकार देते हैं